मेरे पिता किसी सहर में दो भाई रहते थे, उनमें से एक सहर का सबसे बड़ा बिजनेसमेन था, तो दूसरा एक ड्रग एडिक्ट था, जो अक्सर नसी की हालत में लोगों से मारपिट किया करता था, जब लोग इनके बारे में जानते तो बहुत आस्चारे करते, कि आखिर द में पले बढ़े हैं, कुछ लोग ने इस बात का पता लगाने का निश्चे किया, और साम को भाईों के घर पहुंच गए, अंदर घोचते हैं उन्हें नसे में दुथ एक ब्यक्ति दिखा, वे उसके पास गय और पूछा, भाई, तुम ऐसे क्यों हो, तुम बेवजर लोग बाई जगड़ा करते हो, नसे में दुथ अपने बीबी बच्चों को पिटते हो, आखिर ये सब करने की वज़ा क्या है, मेरे पिता, भाई ने उतर दिये, पिता, वो कैसे, लोगों ने पूछा, भाई बोला, मेरे पिता सराबी थे, वे अक्सर मेरी माँ और हम दोनों भाईयों को पिटा करते थे, भला तुम लोग मुझसे और क्या उमिद कर सकते हो, मैं भी वैसा ही हूँ, फिर वे लोग दूसरे भाई के पास गए, वो अपने काम में ब्यस था, और थोड़ी देर बाद उनसे मिलने आया, माफ किजीगा, मुझे आने में थोड़ी देर हो भाई बोला, बताईए, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ, लोगों ने इस भाई से भी वही प्रश्न किया, आप इतने सम्मानित बिजनेसमेन है, आपकी हर जगह पूछ है, आप सभी आपकी प्रशंचा करते हैं, आखिर आपकी इन उपलबदियों की वज़ा क्या है, मे मैं ये सब चुपचाप देखा करता था, तभी मैंने निस्चे कर लिया था, कि मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बनना चाहता, मुझे तो एक सभ्य और सम्मानित बड़ा आदने बनना है, और मैं वही बना, भाई ने अपनी बात पूरी की, फ्रेंड्स हमारे साथ जो कुछ भी घटा है, उसके पॉजिटिव और नेगिटिव एसपेक्ट हो सकते हैं, जरूरत इस बात की है, कि हम पॉजिटिव एसपेक्ट पर कॉंसेंट्रेट करें, और वहीं से अपने इंस्पिरेशन रो करें, अगर आपको ये वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें, जरूरत ने कमेंट करें